हेलो एवरीवन, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट है, Does Dobereiner's triads also exist in the columns of Newlands octaves? Compare and find out. तो यहाँ पूछा गया है कि जब हम न्यूलैंड्स ऑक्टेव को देखें तो क्या वहां पर डोबराइनर्स ट्रायड भी हमें देखने को मिलता है? तो यस, देखने को मिलता है। जब भी हम न्यूलैंड ऑक्टेव्स की क्लासिफिकेशन को देखेंगे तो डोबराइनर ट्रायड्स वहां एग्जिस्ट करते हैं। कहां पर एग्जिस्ट करते हैं? In the second column of Newlands classification of elements. Second column में क्या है? लिथियम, सोडियम एंड पोटेशियम, जो कि सेम कहाँ थे? डोबराइनर्स ट्रायड्स में। यानी कि अगर हम लिथियम और पोटेशियम के अर्थमेटिक मीन निकालेंगे एटॉमिक मास का, तो सोडियम का atomic mass, approximate atomic mass हमें मिल जाएगा। Next is what were the limitations of Newland law of octaves. Newland law of octaves में क्या क्या लिमिटेशंस थी? तो पहली क्या थी? ये it was not applicable throughout the arrangement, ये पूरे अरेंजमेंट पे एप्लीकेबल नहीं था। यानी कि अगर हम उस टाइम में जितने भी एलिमेंट्स नोन थे अगर उन सभी को देखें तो ये सिर्फ कैल्शियम तक ही एप्लीकेबल था। यानी कि अगर हम कैल्शियम के आगे जाएंगे तो जिनके एटॉमिक मास बढ़ता जाएगा वहां पर ये न्यूलैंड लॉ ऑफ ऑक्टेव्स काम नहीं करता था। अगर हम इसके साथ ही क्या बात है कि कैल्शियम के बाद जितने भी एलिमेंट्स हैं उनमें उनकी प्रॉपर्टीज में अगर यही चीज देखी जाए कि eighth element has the similar properties like first element, तो वहां पर ये बिल्कुल भी काम नहीं करता था, राइट। एंड नेक्स्ट क्या है, those element, और इसके बाद न्यूलैंड ऑक्टेव्स के बाद जो भी एलिमेंट्स डिस्कवर हुए हैं वो भी इस लॉ ऑफ ऑक्टेव्स को बिल्कुल भी फॉलो नहीं करते हैं, उनकी कोई भी प्रॉपर्टीज सिमिलर नहीं। इसके बाद ये पहले पढ़ चुके हैं कि position of cobalt and nickel in the group of cobalt and nickel को इन्होंने फ्लोरीन, क्लोरीन और ब्रोमीन के ग्रुप में रखा हुआ था, जबकि इनकी प्रॉपर्टीज बिल्कुल भी सेम नहीं है, राइट। इसके बाद एक और चीज क्या थी कि इन्होंने आयरन को कोबाल्ट और निकल से बहुत ज्यादा डिस्टेंस पे रखा हुआ था according to his classification, but हम देखें तो आयरन की प्रॉपर्टीज कोबाल्ट एंड निकल से बिल्कुल मिलती हैं, तो ये कहीं से जस्टिफाई नहीं कर रहा था लॉ ऑफ ऑक्टेव्स को, इसीलिए इसकी ये लिमिटेशंस थी और इसको आगे एक्सेप्ट नहीं किया गया। नेक्स्ट है what were the limitations of Dobereiner's classification. अब यहाँ डोबराइनर्स क्लासिफिकेशंस की क्या लिमिटेशंस थी? डोबराइनर्स ने बनाया था लॉ ऑफ ट्राइड्स, तो इसकी लिमिटेशंस क्या थी? ये सिर्फ पहले थ्री ट्राइड्स पर, पर ही जस्टिफाई कर रहा था। कैसे? थ्री ट्राइड्स यानी कि नाइन एलिमेंट्स के साथ ही ये सब चीजें पॉसिबल हो पा रही थी कि उनका अर्थमेटिक मीन जो है उससे जो सेंटर वाला है उसके एटॉमिक मास अप्रोक्सीमेट निकला है। इसके बाद ये किसी भी एलिमेंट को जस्ट, पे जस्टिफाई नहीं कर रहा था ये इसका लॉ। और सेकंड क्या है, इतने सारे एलिमेंट्स थे उस टाइम पर जब जबकि इन्होंने सिर्फ नौ के बारे में ही बताया था, और इसीलिए जो रिमेनिंग एलिमेंट है उनको suitably according to the law of triads हम लोग नहीं फिक्स कर पा रहे थे, इसीलिए जो डोबराइनर्स क्लासिफिकेशन है उसको भी आगे एक्सेप्ट नहीं किया गया। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में और ज्यादा क्वेश्चंस के साथ। Thank you.